पहले चरण के लोग सभाचनाओ के लिए प्रचार जोर पकड़ने लगा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज तेलंगाना में कॉंग्रेस पर निशाना साधा महभूब नगर में रैली को संबोधित करते हुए पीम ने कहा कि आज साफ नजर आ रहा है कि लोगों की से स्कृति में पहुच गई है कि आपने कि कॉंग्रेस और दूसरों के अनेक वर्षों का शाचन देखा है और इस चौकिदार के साथ महिने भी देखे हैं पिकास के ऐसे अनेक काम इन साथ महिनों में किये गए हैं जो दसकों से अटके और लटके पड़े थे इसके अलावा प्रधान मंत्री ने आंधर प्रदेश के कुरनोल में भी एक जनसभा को संबोधित किया इससे पहले प्रधान मंत्री ने ओडिशा के कोरा पुट से राज्य बे चनाव प्रचार का शंखनाद किया इस मौके पर लोगों को संबोधित करते हुए प्रधान मंत्री ने कहा कि 2019 का चनाव सिर्फ एक सांसत और विधायक का चनाव नहीं है ये चनाव केंद्रों और राज्य में विकास का डबल इंजन लगाने वाले बीजेपी के सरकारों के चनाव का समय है ओडिशा में पहले दौर में जिन लोग सभा सीटों पर चनाव होना है उनमें कोरापुर्ट, नवरंगपुर, कालाहांडी और बरहमपुर, संसद्य शेत्र शामिल है उधर बीजेपी अध्यक्ष अमिज शाह ने आज पश्चिम बंगाल के आलिपुर द्वार में चनावी रैली की उन्होंने राज्य की त्रिडमूल कॉंग्रिस पर लोकतंत्र को खत्म करने और गुंडा गर्दी को बढ़ावा देने का आरोप लगाया अमिज शाह ने कहा कि ये चनाव, विकास, सुरक्षा और पश्चिम बंगाल के अस्तित्व का है उन्होंने कहा कि पार्टी पश्चिम बंगाल में 23 सीटे जीतेंगी बीजेपी अध्यक्ष ने ये भी कहा कि केंद्र सरकार राज्य के लिए जो फंड बंगाल भेचती है वो भ्रष्टाचार के भेट चढ़ जाता है अमिज शाह ने एर स्ट्राइक पर सवाल उठाने को लेकर भी टीमसी समेत विपक्षी दलों की आलोचना की पर nuo हमना करकर मौत के घाट उतादिया पुलवा मैं पाकित्तान के अधाग वाग़े को उनको दर्ज देना चाहिए बार्साने चाहिए नई बसने चाहिए एसक्ट करनी चाहिए टुलवा मैं पाकित्तान के हमुज़त करनी चाहिए Euch less पाकिस्तान को मुदोर दोटेना चाहिए नहीं जाना चाहिए। अबे मम्ता दिदी ना बोल रही हम क्या करें। चीलता मत करिये। जाहे मम्ता हो अकिमेशो राहुल बाबा हो। वह बात चीत करने की सराध रहे है। मैं आपको आस्वस्त करने आयों मित्रों। मेरे इन्रमोदी सर्टार भाजपा सर्टार आतनकवातियों को छोड़े ही नहीं दिदी। पाकिस्तान की ओसे गोली आएगी यहाँ कोले से जवाब दिया दाएगा। और आए सीधा रुक कर लेते हैं कोलकाता का अखिलेश सुमन मेरे सहयोगी वहाँ मौजूद हैं। अखिलेश आप वहाँ पर नब्स टटोल रहे होंगे। बंगाल का मजाज क्या कहता है। खास्तोर पर इस बार लड़ाई बीजेपी और तड़मूर कॉंग्रिस के बीच घंगोर दिख रही है। और बीजेपी का वोट पर सिर्साथ बढ़ने के दो कारण है। एक जो तिर्ड़मूल कॉंग्रेस के खिलाप जो लोगों का रोश है। उस रोश का मुकाबला करने में बीजेपी ने काफी तत्परदा दिखाई। और उस सारे सवालों को एड्रेस करने का उसके खिलाप जहां तक हो सके अंदोलन करने का भी काम किया। बीजेपी ने इसके चलते बीजेपी का प्रेजंस यहां निस्ची तोर पे दिख रहा है। इस मामल में कहें कि लेफ्ट फॉरंट और कॉंग्रेस थोड़ा पीछे है क्योंकि उन लोगों ने उन सवालों को नहीं एड्रेस किया जिन सवालों को तत्कालिक जरुवत थी। उसके अलावा बीजेपी ने हर जगा अपने संगशन को मजबूत बनाया है और केंद्र में सरकार होने का भी फायदा बीजेपी क्यों मिलना है। सुधारमंती नैंद मोदी ने जो कई योजनाओं की घोशना किया और जिन योजनाओं का कारण वन हुआ है पस्चिम मंगाल में लोग निशी तोर पे लग रहा है कि बीजेपी पस्चिम मंगाल में एक तिर्मूल कॉंग्रेस का विकल्प के रूप में खड़ी हो सकती है। और देखिए जिस तरीके से पस्चिम मंगाल का पुरा इतिहास रहा है अभिलाशा की पस्चिम मंगाल चुनने में वक्त लेता है और काफी लंबे समय तक देखता है कि क्या इस्तितिया हो रही है। जैसा कि आपने देखा होगा कि कॉंग्रेस ने लंबे समय तक राज किया पस्रिम बंगाल में उसके बाद लिफ्ट पर्ट ने चौतिस साल तक राज किया और उसके बाद त्रिमूल कॉंग्रेस अपना दोनों टर्म पूरा कर रही है तो ऐसी सिर्दी में देख रहे हैं जिस तरीके से तरीके से अंदर भी थोड़ी सुखबुगाट है और उसके अला पस्रिम बंगाल में उबर रही है और तकरीबन सभी सीटों पर पस्रिम बंगाल में जो चुनावी समिकरण है वो किस तरह से बैठते वे नजर आ रहे हैं उस पर जानकारी देने के लिए इसके बाद बीजेपी अध्यक शमिश शाह ने बिहार के और अंगाबाद में चुनावी रैली की और उन्होंने कहा कि एक और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के रूप में कठोर फैसले लेने वाला नेत्रित्व है जिसने दुनिया में देश का मान बढ़ाया है तो वही की नेता नहीं है ऐसे लोग बिहार का विकास नहीं कर सकते हैं एक पार दरसी नेतूत आहे एक पढ़ार फैस्टन लेने वाला नेतूत आहे एक पार दन्या में कवरह दिलाने वाला नेतूत आहे एक ओर मोधी और इन सब के बीच बिहार में RGD और कॉंग्रस के बीच सीट बटवारे को लेकर चल रहा विवाद सुलज गया है पतना में साजह प्रेस कॉंफरेंस में RGD नेता तेजस्पी यादव ने सीट बटवारे का अलान किया सुपॉल और पतना साहिब सीट कॉंग्रिस के खाते में आई है इसके अलावा किशन गंज, कटिहार, पूर्णिया, समस्तिपूर, मुंगेर, सासाराम और वाल्मिकी नगर सीट से कॉंग्रिस के उमिदवार ही चुनाव लड़ेंगे जबकि पाटले पुत्र, दरभंगा, सारण, बेगुसराय सीट, आजेडी के हिस्से गई है, साथी भागलपूर, बांका, मधेपूरा, वैशाली, गोपाल गंज, सिवान, महराज गंज, हाजिपूर, बकसर, जहानबाद, नवादा, जंजारपूर, अररिया, सीतामढ़ी और शिवहर से भी आरजेडी उमिद्वार चुनाव लड़ेंगे, ज्यादातर सीटों पर उमिद्वारों के नाम का एलान कर दिया गया है, मधेपूरा से शरद यादव होंगे, दरभंगा से अब्दुलबारी सिद्धिकी, वैशाली से पूर्व के इंद्रिया मंतरी रग बटवारे को लेकर खुश नहीं है, इस बीच एक बार फिर केंद्रे मंतरी अरुन जेटली ने महागठ बंधन पर निशाना साधा है, अरुन जेटली ने कहा है कि गठ बंधन के नेता आपस में ही लड़ते रहते हैं और इनकी कोई स्पष्ट विचारधारा नहीं है दस प्रामत ऐसे हैं जिसमें वाइदा किया था जिन्नोंने महागठ बंधन का जो एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं, लगबग आदी संसदिये सीटों पर एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं, एक दूसरे की सीटे कम करने का प्रयास कर रहे हैं, कोई उनका स्पष् चार नाम ऐसे हैं राहूल गांदी मायावती ममता बैनर जी शरत पवार जो कोशिश कर रहे हैं कि मेरी सीट बढ़ जाए दूसरे की कम हो जाए और मेरा नित्यतों बन जाए कल को जगडेंगे लोगसभा चनाओ के लिए भाजपा की ओर से उमिद्वारों की बारहवी सूची जारी कर दी गई है इसमें 11 उमिद्वारों के नाम है करनाटक, राजस्थान, मध्यप्रदेश से 33 जबकि जम्मु कश्मीर और महराष्ट से एक-एक उमिद्वार के नाम का एलान हुआ है और इधर कॉंग्रिस महासरचेव प्रियंका गांधी वाडरा लोगसभा चनाओ के लिए उतरप्रदेश में जगह जगह जाकर रोट शो कर रही है इसी कड़ी में प्रियंका गांधी आयुध्या पहुंची यहां प्रियंका गांधी ने केंद्र की सरकार पर निशाना साधा आयुध्या में प्रियंका गांधी ने कहा के नेता चुनाओ के समय जब आपके पास आएं तो उन्हें घबराहट होनी चाहिए ना कि आपको इसके अलावा प्रियंका गांधी वाडरा कुमार गंच से रोड शो शुरू करेंगी और आयोध्या के हनुमान गड़ी में दर्शन पूजन के बाद रोड शो का समापन करेंगी हर्याना के यमुना नगर में आयोध्य चुनावी रैली में राहूल गांधी ने मिनिममम आय गैरिंटी योजना का जिक्र करते हुए कहा कि कॉंग्रेस की सरकार बनी तो देश के गरीब को जिनकी आय प्रतिमा 12,000 रुपे से कम है ऐसे सभी परिवारों के खाते में 72,000 रुपे सालाना देने का इंतिजाम कॉंग्रेस सरकार करेगी नियाई होजना का मतलब हिंदुस्तान में जिसकी भी आमदनी 12,000 रुपे से कम महिने से कम की है 20 प्रतिशद हिंदुस्तान में लोग हैं परिवार हैं जिनकी आमदनी 12,000 रुपे प्रतिम महिने से कम है हम उनको दूड़नेंगे उनके नाम निकालेंगे और उन सब को सब परिवारों को साल के 72,000 रुपे उनके बैंक अकान में डाल देंगे इसके अलावा कॉंग्रेस अध्यक्षने, गुरुक्षेत्र और करनाल में भी जुनाव प्रचार कर कारेकरताओं में जोश फुंका बात हर्याना के ही करेंगे, हर्याना में लोगसभा चुनाओ सत्ता रूड बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों के लिए बेहद हैम है इसके अलावा चुनावी नतीजे राज़ की राजनीती के भविश्य की दशा और दिशा भी तै करेंगे ये चुनावी रण चाचा अभै सिंग चौटाला और भतीजे दुश्यन्त चौटाला के राजनेतिक भविश्य का फैसला भी करेगा हर्याना से लोगसभा के लिए 10 सांसत चुनकर आते हैं लेकिन बीते चुनावी नतीजों पर गौर करें तो अक्सर हर्याना में लोगसभा चुनाव में बेहतर प्रदर्शन करने वाले दल ने ही केदर में सरकार का गठन किया है यही वज़े है कि राश्य दल यहां कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते चुनावी सरगर्मी बढ़ने के साथ ही राज्य में आरूप प्रत्यारोप का दौर भी शुरू हो गया है इस बार हम अकेले अपने दम पर दस की दस सीट लड़ रहे हैं और जिस परकार से जो तीन सीट इस बार जो हमारे पक्ष में नहीं है सिर्सा, हिसार और रुत तक अभी 25 फरविक हमारे मानिये राष्ट धकजी ने बूच तरिये कारे करताओं का सम्मेलन किया जीत का मंतर दिया और अब हम पूरे आत्विस्वास के साथ कह सकते हैं कि साथ के साथ साथ ये तीन सीट भी अर्था दस की दस सीट पर भारती जनता पार्टी कमल खिलाएगी अरियाना जो है वो खेती बाहुले एरिया है राज्य है और किशानों को बहुत बुरे दिन देखने पड़े हैं उनकी जिन्सों के जो भाव हैं उनको नहीं मिल पाए बारती जनता पार्टी ने स्वामी नाथनायो के शिफार्स को लागो करने का वायदा किया था और सरकार उसे पीछे अट गई नहीं कर पाई हर्याना में सत्ता में रही इंडियन नैशनल लोगदल राजे में मजबूत राजनेतिक पार्टी मानी जाती है लेकिन बीते दिनों राजनेतिक विरासत के विवाद के बाद चोटाला परिवार में सुलह की तमाम कोशिशे नाकाम हो गई अब अभे चोटाला और 2014 में इनेलों से सांसद बने दुशन्त चोटाला की राजनेतिक राहें जुदा हो चुकी है सांसद दुशन्त चोटाला अब जन नायक जनता पार्टी के बैन अतले चुनावी मैदान में कूट पड़े हैं हम लोगों के बीच में इसी बात के साथ जा रहे हैं बीजेपी ने 2014 में राज्य में सबसे ज्यादा साथ लोगसभा सीटे जीती थी जाहिर है वो इस बार अपने प्रदर्शन को दोहराना चाहेगी वहीं पूर्वसीम भुपेंद्र सिंग हुडा समीत पूरी कॉंग्रिस के सामने अपनी खोई जमीन को वापिस पाने की चुनाती है इसके अलावा चोटाला परिवार के दोनों धड़ों के लिए ये चुनाव वर्चस्व की जंग भी बन गया है हर्याना के लिए ये लोक सभा चुनाव कई माईनों में बेहत खास होंगे जहां एक और केंद्र सरकार के गठन में ये एहम भूमिका निभाएंगे साथ ही राज में होने वाले विधान सभा चुनाव में भी इस चुनाव की छाप देखने को मिलेगी दक्षन की बात करें तो करनाटक के मांडिया सीट पर इस बार काफी रोचक मुकाबला होने की उमीद है जेडियेस का गढ़ माने जाने वाले मांडिया में गोड़ा परिवार की तीसरी पीड़ी मैदान में है और निखिल गोड़ा, जेडियेस और कॉंगर्स गढ़ बंधन की उमीदवार है वही बीजेपी ने निर्दली उमीदवार और दिवंगत अभिनेता अम्बरीश की पत्नी सुमनलता को समर्थन देकर विपक्षी गढ़ बंधन को टक्कर देने का मन बनाया है दक्षन करनाटक में कावेरी समेट कई नदियों के बेसिन में बसा है मांडिया यहां की जादतर अबादी खृशी पर निर्भर है लेकिन इस समय यहां सियासी हलचल तेज हो गई है मांडिया लोग सभा सीट पर जनतादल सेकिलर की पकड़ रही है 2018 के विधान सभाचुनाफ में यहां की सभी सीटों पर GDS को जीत मिली थी जनाधार को देखते हुए इस बार GDS ने यहां से एश्री देव गोडा के पोते निखिल गोडा को मैदान में उतारा है निखिल गोडा को इस सीट पर निर्दली उमीदवार सुमन लता अमरीश से कड़ी चुनाथी मिल रही है सुमन लता दिवंगत पूर्फ कॉंग्रिस सांसत और अभिनेता अमरीश की पतनी है BJP ने यहां से उमीदवार खड़ा नहीं कर सुमन लता को समर्थन दिया है BJP की यहां JDS और कॉंग्रिस के गड़बंदन के अंतर विरोधों पर नजर है मांडिया ऐसी लोगसभा सीट है जहां लंबे समय से कॉंग्रिस और JDS के बीच राशनी तेक पकड़ की लड़ाई चलती रही है कभी यह कॉंग्रिस का गड़ माना जाता था पार्टी ने यहां से 12 बार जीत दर्ज की थी लेकिन 2009 के बाद यह सीट JDS के पास चली गई हलाकि 2013 के उप्चुनाव में कॉंग्रिस ने JDS से यह सीट छीन ली थी मानिया सीट पर वोका लिगगा और कुर्बा समुदायों के साथ दलित मद्दाताओं की भी बड़ी संख्या है कॉंग्रिस और JDS ने पूरे करनाटा की तरह मानिया में भी जातिये और राशिंदिक सम्मिकरन को साधने की कोशिश की है लेकिन गोड़ा परिवार और दिवंगत लोगप्रिय अभिनेता अम्रीश की लोगप्रियता को देखते हुए यहां रोचक मुकाबले की उमीद है राज़त केन के साथ ब्यूरो रिपोर्ट राजिसभा टीवी कॉंग्रिस के नेता हार्दिक पटेल आगामी लोग सभाचुनाओ नहीं लड़ पाएंगे गुजराथ हाई कोट ने दंगा भढ़काने के मामले में हार्दिक की सजा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है हार्दिक को महसाना में दंगा भढ़काने के एक मामले में दो साल की सजा सुनाई गई है और कोट ने उन्हें जमानत दे दी थी हार्दिक पटेल ने गुजरात हाई कोट में अपनी सजा पर रोक लगाने के लिए याचिका दायर की थी जिसकी कोट में आज सुनवाई हुई कोट में याचिका इसलिए दायर की गई थी ताकि हार्दिक आगामी लोग सभा चुनाव लड़ सके लेकिन कोट ने इस याचिका को खारिच करते हुए सजा पर रोक लगाने से इंकार कर दिया सजाय अफता होने पर अब हार्दिक के चुनाव लड़ने पर रोक लग गई है हाली में कॉंग्रिस में शामिल होने वाले पार्टिदार नेता गुजरात के जाम नगर से चुनाव लड़ने वाले थे